Hello everyone, welcome again. So आज की वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट। ओके, जितने भी इंपॉर्टेंट कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट है उसे आज हम टिप्स एंड ट्रिक्स के थ्रू याद करने वाले हैं, राइट। इससे पहले हमने आर्टिकल्स पढ़ा था एंड जो भी कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली से रिलेटेड क्वेश्चंस थे उसको भी हमने पढ़ा था। ये वीडियो भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है आपके एग्जाम के लिए, राइट। सो इस वीडियो को आपको बहुत ज़्यादा ध्यान से देखना है। स्टार्ट करते हैं फटाफट से। ओके, तो देखिए सबसे पहला है कि फर्स्ट अमेंडमेंट एक्ट हुआ था 1951 में। क्या हुआ था इसमें? तो इसमें भूमि से रिलेटेड सुधार किए गए थे, लैंड रिफॉर्म से रिलेटेड। ओके, 1951 में हुआ था, बहुत अच्छे से आपको याद रखना है। अब देखिए कैसे हम इसे याद रखेंगे। तो देखिए पहले क्या होती थी, भूमि को लेके लोग बहुत ज़्यादा लड़ाई वगैरह करते थे। तो सबसे पहले क्या सोचा गया कि सबसे पहला हम सुधार किसमें करेंगे, भूमि से रिलेटेड हम सुधार करेंगे, ठीक है। तो भूमि सुधार है फर्स्ट अमेंडमेंट से रिलेटेड। ओके, और भूमि सुधार के लिए लोग पहले कितना पैसा देते थे, इक्यावन रुपये देते थे कि चलो शगुन के रूप में भूमि सुधार के लिए इक्यावन रुपये दे दिया, ठीक है। तो इक्यावन यानी कि उन्नीस सौ इक्यावन यानी कि 1951। ओके, सो फर्स्ट अमेंडमेंट किससे रिलेटेड है, भूमि से सुधार से रिलेटेड। ओके, सेकंड देखिए सेवेंथ अमेंडमेंट एक्ट जो हुआ था 1956 में, और इसमें क्या हुआ था कि भाषा के आधार पे 14 स्टेट्स एंड 6 यूनियन टेरिटरीज बनाई गई थी, ठीक है। तो कैसे याद रखना है, जिसकी भाषा एक साथ थी उन सारे स्टेट्स को एक में जोड़ दिया गया, ठीक है। तो आपको कैसे याद रखना है, जिनकी भाषा एक जैसी थी उनको साथ साथ में रख दिया, ठीक है। तो सात सात यानी कि सेवन, तो सेवेंथ अमेंडमेंट किससे रिलेटेड है, 14 स्टेट एंड 6 यूनियन टेरिटरीज के गठन से रिलेटेड। ओके, किसके आधार पे, तो भाषा के आधार पे बनाया गया था। अब देखिए सात सात में कर दिया, इट मीन्स अब वो सात सात में छप्पन भोग खाएंगे, तो छप्पन भोग यानी कि 1956 यानी कि 1956, राइट। नेक्स्ट देखिए टेंथ अमेंडमेंट एक्ट जो 1961 में हुआ था, ये रिलेटेड है दादर एंड नागर हवेली को यूनियन टेरिटरी बनाने से रिलेटेड। ओके, तो कैसे आपको याद रखना है, टेंथ लिखा है तो टेन यानी कि दस। ओके, अब दस और यहाँ क्या लिखा है दादरा, तो दादर, तो दादर हम कैसे लिखेंगे, दादरा एंड नागर हवेली, तो दस दादर एक जैसा लग रहा है ना, तो दादर एंड नागर हवेली का अमेंडमेंट कौन सा है, टेंथ अमेंडमेंट एक्ट जो 1961 में आया था, ठीक है, याद रखना है आपको। Next is twelfth amendment act 1962, जिसमें गोवा एंड दमन दीव को as a union territory formation में आया था ये, ठीक है। तो कैसे आपको याद रखना है, ट्वेल्थ अमेंडमेंट एक्ट, ठीक है। तो ट्वेल्थ लिखा है ना यहाँ पे, तो बस आपको क्या याद रखना है, गोवा लिखा है ना, तो गोवा तो कहते नहीं है वन टू गो, तो जैसे कोई रेस होती है कहते हैं वन टू गो, तो वन टू गो यानी कि ट्वेल्व, तो ट्वेल्व रिलेटेड है गोवा एंड दमन दीव के एज अ यूनियन टेरिटरी बनने से, तो आपको इसको याद रखना है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए थर्टीन अमेंडमेंट, ओके, और तेरहवां जो अमेंडमेंट हुआ था led to the formation of the state of Nagaland, जो नागालैंड है इसका स्टेट बनने का जो फॉर्मेशन है इसको बताता है थर्टीन अमेंडमेंट। ओके, तो थर्टीन अमेंडमेंट में नागालैंड के स्टेट बनने की बात की गई है। कैसे आपको याद रखना है, देखिए नाग लिखा है ना, तो नाग अगर एक ट्री पे चढ़ जाएगा तो कैसे लगेगा, ऐसे लगेगा ना, तो देखिए तेरह की तरह बन गया ये, तो तेरह यानी कि थर्टीन अमेंडमेंट किससे रिलेटेड है, नागालैंड के स्टेट बनने से रिलेटेड है। ओके, याद रखना है आपको।
ओके, नेक्स्ट देखिए फिफ्टींथ अमेंडमेंट एंड फिफ्टीन अमेंडमेंट बोलता है कि जो हाई कोर्ट के जो जजेस हैं उनकी जो रिटायरमेंट एज है वो सिक्सटी से सिक्सटी टू कर दी गई थी, ठीक है। कौन से अमेंडमेंट में? फिफ्टीन, तो बहुत अच्छे से आपको ये याद रखना है, राइट। नेक्स्ट देखिए एटीन्थ अमेंडमेंट, और एटीन्थ अमेंडमेंट बोलता है पंजाब और हरियाणा का स्टेट की तरह गठन करने से और जो चंडीगढ़ है उसको यूनियन टेरिटरी बनाने से, ठीक है। तो किसकी बात करता है एटीन? पंजाब से रिलेट करना है हमें, ओके। तो कैसे याद रखेंगे? देखिए जैसे बच्चे एटीन साल के होते हैं आजकल तो वो जॉब ढूँढने लगते हैं, तो जॉब यानी कि Punjab, so Punjab and Haryana and Chandigarh का यूनियन टेरिटरी बनाने से रिलेटेड है एटीन्थ अमेंडमेंट, ओके। नेक्स्ट देखिए द ट्वेंटी फर्स्ट अमेंडमेंट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और इसमें क्या हुआ था कि आठवें शेड्यूल में, ओके, जो चौदह लैंग्वेजेस हैं उसमें सिंधी भाषा को जोड़ी गई थी, किसके थ्रू? ट्वेंटी फर्स्ट अमेंडमेंट के थ्रू, ठीक है। तो कितनी भाषा थी? चौदह, ओके। फिर अमेंडमेंट किया गया, तो अमेंडमेंट करने के बाद ट्वेंटी फर्स्ट अमेंडमेंट जब हुआ तो सिंधी भाषा को जोड़ा गया। कौन सी भाषा को जोड़ा गया? सिंधी भाषा को, ठीक है। तो देखिए जो लैंग्वेजेस है ना, तो लैंग्वेज से रिलेटेड तीन संशोधन किए गए थे इंपॉर्टेंट, तो इसको अभी हम आगे पढ़ लेते हैं, ठीक है, बहुत अच्छे से आपको देखना है। तो देखिए कितनी भाषा थी पहले? फोर्टीन भाषा थी। फोर्टीन भाषा में कुछ भाषा जोड़ने का सोचा गया, कौन सी भाषा जोड़ी गई? तो ट्वेंटी फर्स्ट अमेंडमेंट किया गया तो सिंधी भाषा जोड़ी गई। कौन सी भाषा? सिंधी। कैसे आप याद रखेंगे डायरेक्ट कि हाँ ट्वेंटी फर्स्ट अमेंडमेंट में सिंधी भाषा जोड़ी गई। तो देखिए यहाँ पे क्या लिखा है ना, इक्कीस लिखा है और यहाँ पे क्या लिखा है, सिंधी। तो सिंधी यानी कि सीन, ओके। तो कई सारे लोगों को आपने देखा होगा कि कहीं आप कहीं घूमने गए हो, ठीक है, कोई बहुत अच्छा सीन है तो लोग वहाँ पे ना अलग अलग किसकी तरफ फेस बनाते हुए फोटो क्लिक करवाते हैं, ठीक है। तो किसकी तरफ फोटो क्लिक करवाते हैं जब कोई सुंदर सीन होता है, तो सीन यानी कि सिंधी। तो ट्वेंटी फर्स्ट अमेंडमेंट किससे रिलेटेड है? सिंधी भाषा को जोड़ा गया था इसमें फोर्टीन लैंग्वेजेस के साथ में, ओके। अगला देखिए सेवेंटी फर्स्ट अमेंडमेंट जो है ये भी जुड़ा है, किससे रिलेटेड है? ये भी भाषा से रिलेटेड है। नाइन्टी टू अमेंडमेंट जो है ना ये भी रिलेटेड है, किससे? भाषा से रिलेटेड है, ठीक है। कैसे हमें याद रखना है? देखिए ट्वेंटी फर्स्ट हमने पढ़ लिया, फिर हम आगे पढ़ेंगे सेवेंटी फर्स्ट हम पढ़ने वाले हैं। तो देखिए सेवेंटी फर्स्ट में कौन सी भाषा जोड़ी गई थी? तो नमक भाषा जोड़ी गई थी। तो ये हमारी ट्रिक है, हमने नमक से याद किया है। तो नमक से मतलब क्या हो गया? नेपाली, मणिपुरी और कोंकणी, ओके। अब देखिए हमें बिल्कुल डायरेक्ट याद रखना है कि अगर एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाए कि सेवेंटी फर्स्ट अमेंडमेंट किससे रिलेटेड है, कौन सी लैंग्वेजेस जोड़ी गई, तो नमक जोड़ी गई, कैसे याद रखना है। अब आप देखो यहाँ पे सेवेंटी फर्स्ट लिखा है ना, तो सेवेंटी फर्स्ट में अगर मैं यहाँ से ऐसे कर दूँ तो ये ई की मात्रा हो गई ना, तो जितनी भी लैंग्वेजेस जोड़ी गई नमक में वो ई की मात्रा वाली थी, ठीक है। तो आपको ऐसे याद रखना है, तो ई की मात्रा यानी कि नेपाली, मणिपुरी, कोंकणी। तो आप देख रहे हो यहाँ पे सब में ई की मात्रा है, तो ऐसे आपको याद रखना है कि सेवेंटी फर्स्ट अमेंडमेंट में नमक को जोड़ा गया, नेपाली, मणिपुरी एंड कोंकणी, ओके। अब आप देखिए ट्वेंटी फर्स्ट एंड सेवेंटी वन को जब हमने ऐड कर दिया तो हम कहाँ पहुंच गए? नाइन्टी टू पहुंच गए, यानी कि नाइन्टी टू जो अमेंडमेंट हुआ था, ओके, उसमें कौन सी भाषा को जोड़ा गया? तो बी डी एम एस को जोड़ा गया। तो बी डी एम एस यानी कि बोडो, डोगरी, मैथिली एंड संथाली, चार भाषा को जोड़ा गया था, ठीक है। तो ये जो है तीन अमेंडमेंट, ये लैंग्वेज से रिलेटेड है, बहुत अच्छे से आपको याद रखना है। और प्रेजेंट में हमारे पास कितनी टोटल ऑफिशियल लैंग्वेज है? बाईस है। तो बाईस कौन कौन सी है? असमिया, बंगाली, गुजराती, हिंदी, कन्नड़, कश्मीरी, कोंकणी, मलयालम, मणिपुरी, मराठी, नेपाली, उड़िया, पंजाबी, संस्कृत, सिंधी, तमिल, तेलुगु, उर्दू, बोडो, संथाली, मैथिली और डोगरी, ठीक है। तो बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत अच्छे से आपको याद रखना है, राइट। अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट अमेंडमेंट में। नेक्स्ट देखिए ट्वेंटी सेकेंड अमेंडमेंट, इसमें क्या हुआ था, तो मेघालय जो स्टेट है ना, इसको स्टेट बनाया गया था। कैसे हमें याद रखना है, ट्वेंटी सेकेंड लिखा है ना, तो देखिए ट्वेंटी सेकेंड को हिंदी में क्या बोलेंगे, बाईस बोलेंगे। तो बाईस यानी कि बारिश, तो किसकी साउंड आ रही है, बारिश। अब बारिश यानी कि मेघ, एक जैसा है ना, सो मेघालय से रिलेटेड है ट्वेंटी सेकेंड अमेंडमेंट, राइट, आपको याद रखना है। ट्वेंटी फोर्थ अमेंडमेंट देखिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इसमें क्या हुआ था ना कि संसद के संविधान के किसी भी भाग में संशोधन कर सकती है, चाहे वो मौलिक अधिकारी क्यों ना हो, यानी कि संसद के पास एक ऐसा पावर है कि चाहे वो आपके फंडामेंटल राइट्स ही क्यों ना हो, उसमें वो सुधार कर सकती है, ओके। तो देखिए संसद के पास क्या है, चॉइस है कि वो आपके फंडामेंटल राइट्स में भी ना कुछ चेंजेस कर सकती है। तो चॉइस यानी कि चौबीस, तो ट्वेंटी फोर्थ अमेंडमेंट किससे रिलेटेड है, ओके, कि parliament can amend any part of the constitution including fundamental rights, right, याद रखना है आपको। नेक्स्ट देखिए द थर्टी फर्स्ट अमेंडमेंट किससे रिलेटेड है, लोकसभा सीट फ्रॉम 525 टू 545, यानी कि जो लोकसभा की सीट्स है ना वो 525 से कितनी कर दी गई, 540 कर दी गई, ओके। तो आपको कैसे याद रखना है, अब देखिए लोकसभा की सीट्स ना 2026 तक बढ़ा नहीं सकते, ठीक है। तो गवर्नमेंट संसद बना रही है ना बहुत बड़ा, तो उसका मन में यही तो प्लानिंग होगी कि ठीक है अब हम लोकसभा की सीट्स बढ़ा देंगे। तो ऑब्वियसली देखिए जब लोकसभा की सीट्स बढ़ जाएंगी तो जो भी नेता आएगा ना वो बहुत ज़्यादा टीस करेगा लोगों को, अभी भी बहुत टीस करती है, बाद में भी बहुत ज़्यादा टीस करेगी जब सीट बढ़ गई, ओके। तो आपको याद रखना है तीस यानी कि इकतीस, तीस इकतीस, तो इकतीसवां अमेंडमेंट किससे रिलेटेड है, लोकसभा की सीट को बढ़ाने से। तो पहले 525 थी, अब कितनी कर दी गई, 545 कर दी गई, ठीक है। तो इस तरीके से रिलेट करके आपको ये भी याद रखना है, राइट। नेक्स्ट देखिए the thirty six amendment and thirty six amendment related है कि सिक्किम को स्टेट बनाया गया। कैसे याद रखना है, देखिए थर्टी सिक्स, थर्टी सिक्स को हिंदी में हम लोग क्या बोलते हैं, छत्तीस बोलते हैं, ठीक है। तो छत्तीस यानी कि क्षति, ओके। तो क्षति कब पहुंचती है, जब हम लोग बहुत ज़्यादा सिक हो जाते हैं, तो सिक सिक्किम, सो सिक्किम हो जाएगा, ऐसे आपको याद रखना है, ओके। नेक्स्ट देखिए तो फोर्टी टू सेकेंड अमेंडमेंट 1976 में जो हुआ था, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट अमेंडमेंट है, कई सारी चीज़ें इसमें हुई थी, ओके। इसलिए इसको क्या कहा जाता है, मिनी कॉन्स्टिट्यूशन भी कहा जाता है। अब आप देखिए यहाँ पे क्या लिखा है ना, 42 लिखा है, कौन से सन में, 1976 में, ओके। तो बस आप कैसे याद रखो, देखिए सेवन सिक्स का क्या होता है, 42 होता है, ओके। तो 42 अमेंडमेंट है और कौन सा सन है, तो 1976 में हुआ था, इसका सन भी पूछा जाता है, तो आपको ये भी याद रखना है, ओके। क्या क्या इंपॉर्टेंट चीज़ें इसमें की गई थी, तो देखिए भारत के संविधान का जो प्रीमिएबल है, जो प्रस्तावना है, उसमें संप्रभु लोकतांत्रिक गणराज्य से बदलकर क्या कर दिया गया, सोशलिस्ट कर दिया गया, secular and unity and integrity, okay. तो ये तीन शब्द जोड़े गए थे जो प्रीमिएबल है उसमें, ओके। कौन से तीन वर्ड्स है, तो समाजवादी, पंथ निरपेक्ष, एकता और अखंडता। तो आपको याद रखना है कैसे, एस एस यू करके आपको याद रखना है, ठीक है, S S U, S S U, okay. जैसे एस एस बी होते हैं तो एस एस बी ना छोड़ के एस एस यू, ठीक है, ऐसे आपको याद रखना है। और इसमें क्या हुआ था, देखिए जो फंडामेंटल ड्यूटीज़ हैं दस, उसको जोड़ी गई थी कॉन्स्टिट्यूशन में। और ये फंडामेंटल ड्यूटीज़ किसमें आती हैं, तो आर्टिकल जो 51 ए है, ओके, जो किसका पार्ट है, फोर ए का कॉन्स्टिट्यूशन का, तो इसके अंतर्गत ये अमेंडमेंट करके दस फंडामेंटल ड्यूटीज जोड़ी गई थी कॉन्स्टिट्यूशन में, ठीक है, ये बात आपको याद रखना है। ओके, अब देखिए लोकसभा का जो टाइम पीरियड था ना, पाँच साल होता था, तो पाँच साल से छः साल कर दिया गया। तो किसमें किया गया, इसी 42 जो अमेंडमेंट है इसी के अंतर्गत, ठीक है। तो ये चीज़ें आपको याद रखनी है। किसको मिनी कॉन्स्टिट्यूशन कहा जाता है, इसको ही कहा जाता है, क्योंकि कई सारी चीज़ें इसमें अमेंड की गई थी, तो बहुत अच्छे से आपको याद रखना है। ओके, नेक्स्ट देखिए आप फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट जो हुआ था 1978 में, इसमें क्या हुआ था कि जो संपत्ति का अधिकार है, जो राइट टू प्रॉपर्टी जो था वो पहले फंडामेंटल राइट्स का था, ठीक है, तो उसको वहाँ से निकाल के क्या कर दिया गया, इसको एक लीगल राइट बना दिया गया, यानी कि एक कानून अधिकारी इसको दे दिया गया, कानून का अधिकार दिया किसको, जो राइट टू प्रॉपर्टी था। ओके, पहले क्या था, ये फंडामेंटल राइट था। ओके, कौन सा अमेंडमेंट किया गया, तो फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट किया गया और इसको फंडामेंटल राइट से हटा के हटा के क्या बना दिया, तो एक कानूनी अधिकार बना दिया। तो ये आपको याद रखना है, ठीक है। तो देखिए हमने अभी 42 पढ़ा था, ओके, 42 वाले का सन क्या था, तो 1976 था। तो बस कुछ नहीं, जैसे 42 के बाद इंपॉर्टेंट क्या आया, 44 आया, तो प्लस टू कर दिया, तो 42 का 44 हो गया, 1976 का 1978 हो गया, ठीक है। तो 1978 एंड 44 अमेंडमेंट में क्या किया गया, ठीक है, जो राइट टू प्रॉपर्टी था उसको फंडामेंटल से निकाल के क्या बना दिया गया, हटाकर एक कानूनी अधिकार बना दिया गया, ठीक है, याद रखना है आपको। और इसमें क्या किया गया, देखिए उसमें हमने पढ़ा था कि जो लोकसभा का जो टेंचर था, कार्यकाल का जो टाइम पीरियड था, वो क्या किया था, फाइव से लेके छः साल बढ़ा दिया गया, ठीक है, पाँच साल होता है, छः साल कर दिया गया। बट जब दोबारा फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट हुआ तो क्या कर दिया गया, दोबारा से छः साल हटा के पाँच साल कर दिया गया। तो दोनों आगे पीछे हैं, ठीक है, तो दोनों का सन भी आपको इसलिए लर्न हो जाएगा और चीज़ें क्या हुई थी ये भी याद हो गया होगा। ओके, नेक्स्ट देखिए आप 52 जो अमेंडमेंट था इसमें क्या हुआ था, तो इसमें जो दसवां शेड्यूल है इसको जोड़ा गया था, जो किससे रिलेटेड है, दल बदल से रिलेटेड है, ठीक है। तो दल बदल मतलब क्या होता है कि कोई नेता कभी इस पार्टी में है फिर उसने चेंज कर लिया इस पार्टी में, ठीक है, तो इससे रिलेटेड कुछ प्रावधान निकाले गए थे। ओके, तो कौन से अमेंडमेंट के थ्रू, तो 52 अमेंडमेंट के थ्रू। तो कैसे आपको याद रखना है, देखिए फाइव टू जा क्या होता है, टेन होता है, ठीक है, तो टेन यानी कि दस और दस यानी कि दल बदलू, दस दल बदलू, दस दल बदलू, ठीक है। तो किससे रिलेटेड है, अपने दल को बदल लिया, अपने बार बार पार्टी को ही चेंज कर ले रहे हैं, तो इससे रिलेटेड जो प्रावधान था, ओके, वो कौन से अमेंडमेंट के थ्रू आया, तो 52 अमेंडमेंट जब हुआ था तो दसवां शेड्यूल को जोड़ा गया, तो दसवां शेड्यूल को जोड़ा गया, किससे रिलेटेड था, दल बदल से रिलेटेड था, ठीक है, याद हो गया होगा। नेक्स्ट देखिए फिफ्टी थर्ड जो अमेंडमेंट हुआ था तो ये रिलेटेड है formation of Mizoram as a state. Okay, तो मिजोरम को एज अ स्टेट कंसीडर किया गया था, कैसे आपको याद रखना है, देखिए मिजोरम लिखा है तो मिजोरम को हमें फिर से रिलेट करना है, मिजोरम यानी कि रम। ओके, तो देखिए अगर कोई हैबिचुअल है रम पीने का तो उसको डेली डेली तड़प लगेगी ना, तो तड़पन लगेगी, तो तड़पन तिरपन। ओके, सो तिरपन यानी कि फिफ्टी थर्ड अमेंडमेंट जो है रिलेटेड है formation of Mizoram as a state, right.
Next is the fifty fifth amendment और ये रिलेटेड है formation of Arunachal Pradesh as a state. फिर से कैसे याद रखना है, देखिए अरुण और आंचल, तो अरुण और आंचल में हमेशा पता लगता है कि एक अरुण है और एक आंचल है, ठीक है। तो कैसे याद रखना है, अरुण और आंचल ना दोनों पास पास रहते हैं, तो दोनों पास पास रहते हैं तो पास पास यानी कि पाँच पाँच, ओके, तो पाँच पाँच हो गया तो फिफ्टी फिफ्थ अमेंडमेंट हो गया, राइट। नेक्स्ट देखिए फिफ्टी सिक्स अमेंडमेंट और फिफ्टी सिक्स अमेंडमेंट जो है रिलेटेड है गोवा का एज अ स्टेट, ठीक है। पहले हमने पढ़ा था यूनियन, अब क्या है एज अ स्टेट बनाने की बात की गई है। तो देखिए गोवा में लोग जाते हैं ना, तो गोवा में लोग जाके क्या करते हैं, पानी में छप छप करते हैं, उस वहाँ के समुद्र के पानी में लोग छप छप करते हैं, तो छप छप छप्पन, ओके। तो फिफ्टी सिक्स अमेंडमेंट किससे रिलेटेड है, formation of Goa as a state, okay, याद हो गया होगा। नेक्स्ट देखिए अब है सिक्सटी फर्स्ट अमेंडमेंट, ओके। अब देखिए सिक्सटी फर्स्ट अमेंडमेंट बहुत इंपॉर्टेंट है। इसमें क्या किया गया था, जो एज थी वोटिंग की वो 21 साल से 18 साल कर दी गई थी, ठीक है। तो आपको याद रखना है सिक्सटी फर्स्ट अमेंडमेंट में जो वोटिंग की एज है वो कितनी कर दी गई, 21 से 18 ईयर्स, ठीक है। तो याद रखना है आपको ये पॉइंट भी। नेक्स्ट देखिए द सिक्सटी नाइन्थ अमेंडमेंट, इसमें क्या हुआ था, जो यूनियन टेरिटरी है दिल्ली को, इसको क्या कहा जाने लगा, national capital territory of Delhi बना दिया गया, ओके। तो देखिए हमें कैसे याद रखना है, दिल्ली में देखिए कई सारी चीज़ें ना डुप्लीकेट मिलती हैं, तो दिल्ली में कहते हैं ना बहुत ज़्यादा सस्ते कपड़े मिलते हैं, ओके। तो क्यों मिलते हैं, क्योंकि चीज़ों का डुप्लीकेट हो जाता है, ओके, कॉपी हो जाती है आसानी से। तो कैसे कॉपी हो जाती है, छः का नौ बन जाता है इजली, नौ का छः बन जाता है। तो बस आपको याद रखना है छः का नौ बन जाता है इजली, तो छः का नौ यानी कि सिक्सटी नाइन्थ अमेंडमेंट, ओके। तो सिक्सटी नाइन्थ अमेंडमेंट किससे रिलेटेड है, तो union territory of Delhi shall be called the national capital territory of Delhi, right, याद रखना है आपको। नेक्स्ट देखिए the seventy first amendment and it is related to Konkani, Manipuri, Nepal included as a language, okay. तो अभी हमने इसको पीछे पढ़ा था ना, तो आपको याद आ गया होगा, राइट, कि तीन अमेंडमेंट है लैंग्वेज से related, twenty first, okay, and seventy first and ninety two, okay. Next देखिए द सेवेंटी थर्ड अमेंडमेंट बहुत इंपॉर्टेंट है, किससे रिलेटेड है, पंचायत से रिलेटेड है। तो पंचायतों का संवैधानिक दर्जा दिया गया था सेवेंटी थर्ड अमेंडमेंट के तहत, ओके। कैसे याद रखना है, देखिए पंचायत लिखा है, ओके, तो पंचायत में ना, तो गांव में होती है ना पंचायत, तो पंचायत कब बैठाई जाती है, जब सब कुछ ना झगड़ा वगैरह चलता है। तो कैसे याद रखना है कि जब गांव में कुछ भी चीज़ें तितर बितर हो जाती है तब पंचायत का गठन कर दिया जाता है कि हाँ अब पंचायत बैठेगी, ठीक है। तो पंचायत कब बैठेगी, जब गांव में सब कुछ तितर बितर हो गया, तो तितर बितर, तो तितर बितर यानी कि तिहत्तर, ओके। तो तिहत्तर यानी कि सेवेंटी थर्ड अमेंडमेंट किससे रिलेटेड है, पंचायतों के गठन से, पंचायतों का इसमें दर्जा दिया गया था, ओके। नेक्स्ट देखिए सेवेंटी फोर्थ अमेंडमेंट इसी से रिलेटेड है। इसमें क्या है कि इनसे शहरी स्थानीय जो निकाय हैं इनको संवैधानिक दर्जा मिला, ओके। तो जैसे कि जो अर्बन लोकल बॉडीज है, ओके, जैसे कि म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन, ओके, तो नगर निगम वगैरह, तो देखिए ये नगर निगम वगैरह शहर में ही तो होते हैं, तो सेवेंटी फोर रिलेटेड है शहरी स्थानीय निकायों से, ठीक है, तो याद रखना है आपको। नेक्स्ट देखिए द एटी फोर्थ अमेंडमेंट 2001 में हुआ था और इसमें क्या कहा गया है कि prohibition on resettlement of Lok Sabha and state legislative assembly seats for 25 years up to the year 2026। ओके, तो इट मीन्स इसमें ये कहा गया है कि जो भी लोकसभा की सीटें हैं वो प-, 2026 या 25 साल तक, जब ये अमेंडमेंट हुआ उससे 25 साल तक कोई सीटों में कोई भी चेंज नहीं कर सकता 2026 तक, ठीक है। तो चाहे वो लोकसभा की सीटें हों, ठीक है, चाहे वो विधानसभा की सीटें हों, कोई भी चेंज इसमें नहीं कर सकता, चाहे कोई भी गवर्नमेंट आए। तो बस आपको कैसे याद रखना है, देखिए जिसकी भी गवर्नमेंट आती है ना तो फिर, फिर वो बिल्कुल चौड़ा सीना करके घूम रहा है कि अब कोई चेंजेस नहीं हो सकता, मैं फिक्स हो गया, ठीक है। तो ऐसे आपको याद रखना है, जिसकी भी गवर्नमेंट आई वो बिल्कुल चौड़ा सीना करके घूम रहा है कि अब सीटों में कोई चेंज नहीं हो सकता, तो चौड़ा सीना यानी कि 84, ठीक है। तो याद रखना है आपको किससे रिलेटेड है कि प्रोहिबिशन लग गया है कि resettlement of Lok Sabha and the state legislative seats for 25 years और अप टू द 2026, ओके, याद रखना है आपको। ओके, सो अब हम थोड़ा सा पंचायत के बारे में देख लेते हैं। तो देखिए पंचायत को संवैधानिक दर्जा मिला था कौन से अमेंडमेंट के थ्रू, तो सेवेंटी थर्ड अमेंडमेंट के थ्रू अभी हमने इसको पढ़ा। और कौन से आर्टिकल के थ्रू, 243 जो आर्टिकल है ना उसमें पंचायत की बात की गई और इसमें संवैधानिक दर्जा मिला पंचायत को, ठीक है। कौन से शेड्यूल में हम लोग पढ़ते हैं पंचायत, तो इलेवन शेड्यूल में पढ़ते हैं। कौन से पार्ट में आता है, तो भाग 9 में आता है। अब देखिए पंचर, पंचायत, पंचर, तो पंचर यानी कि 5 9, तो 5 और 4 को जब हमने ऐड कर दिया तो हम लोग कहाँ पहुंच गए, 9 पे पहुंच गए। तो कौन सा पार्ट है, 9 है। तो बहुत अच्छे से आपको याद रखना है कि संवैधानिक दर्जा मिला था पंचायत को, ओके, आर्टिकल 243 के तहत। कौन सा शेड्यूल था, तो 11 था। कौन सा पार्ट था, 9 था। अमेंडमेंट कौन सा हुआ, सेवेंटी थर्ड था, ठीक है। तो देखिए आपने आर्टिकल 40 भी पढ़ा होगा पंचायत से, जो हमने डीपीएसपी के अंदर पढ़ा था, ठीक है। तो डीपीएसपी के अंदर बस एक बात की गई थी पंचायत की, बट एक प्रॉपर जो संवैधानिक दर्जा मिला वो आर्टिकल 243 के तहत मिला। और कौन से अमेंडमेंट के थ्रू, तो सेवेंटी थर्ड, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट है ये जो पॉइंट्स है ना, यहाँ से आपका क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, तो आपको याद रखना है अगर आप पहली बार पढ़ रहे हो। अगर आप बहुत बार पढ़ चुके हैं तो ऑब्वियसली आपको पता ही होगा, ओके। नेक्स्ट है आप देखिए 86 अमेंडमेंट जो 2002 में हुआ था, किससे रिलेटेड है, right to education under article 21 A. कैसे याद रखना है, आप देखिए 8 और 6 लिखा है तो कैसे रिलेट करना है, 8 और 6, 8 और 6 अच्छे अच्छे, 8 और 6 अच्छे, ठीक है। तो देखिए एजुकेशन जब जिसको मिलेगी वो अच्छा हो जाएगा, है ना। तो एजुकेशन जरूरी है अच्छे होने के लिए, तो अच्छे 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 अच्छे, ठीक है। तो 86 अमेंडमेंट रिलेटेड है एजुकेशन से और अंडर आर्टिकल 21 ए, ठीक है। तो देखिए 21 तक ना हर एक इंसान अपना एजुकेशन पूरा करने लगता है, और जब हम अपनी पढ़ाई शुरू करते हैं प्राइमरी क्लास से तो सबसे पहले क्या पढ़ाया जाता है, ए फॉर एप्पल, है ना। तो ए फॉर एप्पल यानी कि 21 ए, ठीक है। तो याद रखना है आपको 86 अमेंडमेंट जो 2002 में हुआ था, किससे रिलेटेड है, right to education under article 21 A, okay. Next देखिए 91 अमेंडमेंट, ये रिलेटेड है कि जो भी मंत्री परिषद है, ठीक है, तो कोई भी गवर्नमेंट आ रही है तो जो भी उसका मंत्री परिषद बन रहा है ना, तो वो 15% से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि उसने सारे ही अपने लोगों को ले लिया, कितना वो मंत्री परिषद बना सकता है, सिर्फ 15%, ठीक है। So the total number of ministers including the prime minister in the council of ministers shall not 15% of the total number of members of the house of the people, ठीक है। सो मंत्री परिषद में प्रधानमंत्री सहित मंत्रियों की कुल संख्या कितनी होगी, 15% से अधिक नहीं होनी चाहिए। तो ये आपको याद रखना है, 91 अमेंडमेंट में इसकी बात की गई है। तो कैसे याद रखना है, देखिए 91 लिखा है ना, तो 91 यानी कि नो वन, ओके।
तो नो वन, तो किसी के पास भी ये राइट नहीं है, चाहे किसकी भी गवर्नमेंट आए, बिल्कुल राइट नहीं है कि आप अपना मंत्रिपरिषद जो है वो 15% से ज़्यादा बढ़ा लो, ठीक है। याद हो गया होगा, समझ आ गया होगा, ठीक है, ध्यान रखना है आपको, बहुत इंपॉर्टेंट है, राइट। नेक्स्ट देखिए 92 अमेंडमेंट जो हुआ था 2017 में, किससे रिलेटेड है? बोडो, डोगरी, मैथिली, संथाली, इन सारे जो भाषा है इनको लैंग्वेज में इंक्लूड किया गया था। अभी हमने इसको पीछे पढ़ा, तो देखिए हम डायरेक्ट इसको कैसे याद रखेंगे, ठीक है। तो देखिए बोला जाता है ना कि जो बदमाश होता है ना वो नौ दो ग्यारह हो जाता है। जो बदमाश हो जाता है, मेनली जो चोर वगैरह होते हैं उनको हम लोग यही बोलते हैं ना, अरे बदमाश मेरा चोरी करके भाग गया, है ना, तो बोलते हैं हम लोग ऐसी। तो जो बदमाश होता है, तो हमने बी डी एम एस, हमने पीछे ऐसे याद किया था ना इसको कि बी डी एम एस यानी कि बदमाश, तो बदमाश को क्या बोलते हैं, नौ दो ग्यारह हो गया, तो नौ दो यानी कि नाइन्टी टू, ठीक है। तो नाइन्टी टू अमेंडमेंट हुआ था जिसमें बोडो, डोगरी, मैथिली, संथाली यानी कि B D M S language को जोड़ा गया था, ओके। तो याद रखना है आपको बहुत अच्छे से, राइट। नेक्स्ट देखिए हंड्रेड अमेंडमेंट जो 2015 में हुआ था, किससे रिलेटेड है? तो land boundary agreement between India and Bangladesh. कैसे हमें याद रखना है कि एक लैंड एग्रीमेंट की बात हो रही है इंडिया एंड बांग्लादेश के, तो देखिए हंड्रेड, ओके, तो देखिए आपको बंगला लेने जाना है ना, तो आप सौ रुपये में ना सिर्फ बंगले को देख सकते हो, आप बंगला खरीद नहीं सकते सौ रुपये में। तो सौ रुपये में सिर्फ बंगला देखोगे तो बंगला बांग्लादेश, ठीक है। तो बांग्लादेश और इंडिया से रिलेटेड है, किससे रिलेटेड है? जमीन के विवाद से, यानी कि भारत और बांग्लादेश के बीच भूमि सीमा समझौता हुआ था, एल बी ए, याद रखना है आपको, ओके। नेक्स्ट देखिए आप 101 अमेंडमेंट जो 2017 में हुआ था, बहुत इंपॉर्टेंट है, किससे रिलेटेड है? जीएसटी से, यानी कि गुड्स एंड सर्विसेज टैक्स, ठीक है। कैसे हमें याद रखना है? अब देखिए जीएसटी की टैगलाइन ही क्या है, वन नेशन वन टैक्स, ठीक है। तो वन नेशन वन टैक्स और बीच में जीरो, तो 101 हो जाएगा इसका अमेंडमेंट, ठीक है, इजी है, याद हो गया होगा। नेक्स्ट देखिए 102 अमेंडमेंट जो हुआ था, ये रिलेटेड है national commission for backward classes, यानी कि ओबीसी से रिलेटेड है। कैसे याद रखना है? अब आप देखिए यहाँ पे 102 लिखा है ना, अब बीच में देखिए जीरो, तो जीरो यानी कि ओ, ओके, और ए बी, तो ए बी यानी कि बी, तो देखिए टू नंबर पे कौन सा अल्फाबेट आता है, बी आता है, ठीक है। तो बस जीरो का जीरो हो गया और टू यानी कि B, so O B C, okay. So one hundred two जो अमेंडमेंट है रिलेटेड है national commission for backward classes, okay. Next देखिए 103 अमेंडमेंट है और ये रिलेटेड है 2019 में आया था, किससे रिलेटेड है? जो ई डब्ल्यू एस जो सेक्शन है, यानी कि इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन जो है उनको 10% रिजर्वेशन देने की बात की गई है, ठीक है, सोसाइटी में। कैसे याद रखना है? अब आप ये देखिए ना, इकोनॉमिकली यानी कि ई हो गया, ठीक है। तो देखिए 103 अमेंडमेंट, अब आपके पास सारे ऑप्शन आ गए 103, 102, 101। कैसे आपको याद रखना है कि हाँ कैसे हमने याद किया था कि इकोनॉमिकली तो यानी कि ई, ओके। अब देखिए थ्री को अगर हम इसका मिरर इमेज बना दें तो क्या बन जाएगा, एज अ ई बन जाएगा। तो एज अ ई से याद रखना है आपको, ई यानी कि इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन, ठीक है। तो 10% रिजर्वेशन देने की बात की गई है कौन से अमेंडमेंट के थ्रू, 103 अमेंडमेंट के थ्रू जो 2019 में हुआ था।
ठीक है, समझ में आ गया होगा और याद भी हो गया होगा। तो देखिए जितने भी इंपॉर्टेंट Amendments थे उसे आज हमने पढ़ लिया है। अब हम कुछ क्वेश्चंस की तरफ जाएंगे जो आपके प्रीवियस क्वेश्चंस पूछे गए हैं डिफरेंट exams में। ओके, तो देखिए फर्स्ट क्वेश्चन देखिए, Constitutional Amendment Act 2002 provided for free and compulsory elementary education to all children. तो यहाँ पे आपको अमेंडमेंट बताना है कि डैश वे संवैधानिक संशोधन अधिनियम 2002 से भारत में सभी बच्चों के लिए मुफ्त और अनिवार्य प्राथमिक शिक्षा की व्यवस्था की गई थी। तो कौन से अमेंडमेंट के थ्रू? तो कैसे हमने याद रखा था ना कि आठ और छः, आठ और छः यानी कि अच्छे। तो अच्छे कब बनेंगे? जब हमारे पास एजुकेशन होगी, है ना। तो एजुकेशन जरूरी है अच्छे बनने के लिए, तो ऑप्शन ए हो जाएगा correct answer, right. Next question is, in the year 1978 the dash amendment eliminated the right to acquire, hold and dispose of property as a fundamental right. वर्ष 1978 में डैश किस संशोधन के तहत संपत्ति अधिग्रहण और निपटान के अधिकार को मौलिक अधिकार से हटा दिया गया है? सिंपली आपसे पूछा गया है कि जो राइट टू प्रॉपर्टी था ना, कौन से अमेंडमेंट के थ्रू इसको हटा दिया गया? तो कौन सा अमेंडमेंट था? तो हमने इसको कैसे याद रखा था? 42 ना, तो जो 42 अमेंडमेंट था उसमें 2 प्लस कर दिया तो हम किस में पहुंच गए? राइट टू प्रॉपर्टी वाले में पहुंच गए। तो कौन सा था? ऑप्शन बी यानी कि 44, याद आ गया होगा, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, In which year were the fundamental duties of citizens added to the Constitution of India by the 44th Amendment? 42वें संविधान संशोधन भारत के संविधान में नागरिकों के मौलिक कर्तव्य किस वर्ष जोड़े गए थे? किस वर्ष मौलिक कर्तव्य जोड़े गए थे? ओके, तो किस वर्ष जोड़े गए थे? अब आप देखिए कैसे हमने याद रखा था, मौलिक कर्तव्य 42 में बहुत सारे अमेंडमेंट हुए थे ना, तीन अमेंडमेंट हुए थे मेन हमने पढ़े थे, तो उनमें से एक कौन सा था कि फंडामेंटल ड्यूटीज को जोड़ा गया। ठीक है, तो देखिए कैसे हमने याद रखा था, सेवन सिक्स ज़ा फोर्टी टू, तो सेवन सिक्स ज़ा forty two it means nineteen hundred seventy six, तो सेवन सिक्स ज़ा फोर्टी टू हमने पढ़ा था, तो सेवन सिक्स ज़ा फोर्टी टू, तो फोर्टी टू अमेंडमेंट था और सन कौन सा था, तो 1976। ठीक है, तो कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा? आंसर ए यानी कि option A 1976, right. Next question is, when was the right to property remove from the list of fundamental right? तो फंडामेंटल राइट से कब हटाया गया था राइट टू प्रॉपर्टी? ठीक है, तो हमने क्या पढ़ा था, सेवन सिक्स फोर्टी टू, nineteen seventy six plus उसके दो साल बाद, तो दो हमने ऐड किया था ना, तो 44 पे पहुंच गए और 1978 पे पहुंच गए, तो ऑप्शन बी हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। ठीक है, याद आ गया होगा आपको कैसे हमने रिलेट करके हर एक चीज़ को याद रखा है। ठीक है, I hope इस वीडियो को देखने के बाद आप कभी भी अमेंडमेंट नहीं भूलोगे, बहुत अच्छे से आपके दिमाग में सेट हो जाएगा, बस आपको रिवाइज करते रहना है। ओके, नेक्स्ट देखिए, GST was introduced through which amendment act? अब जीएसटी को कब इंट्रोड्यूस किया गया? तो वन नेशन वन टैक्स, तो 101, so 101, it means option A is the correct answer, right. Next question is, dash amendment related to formation of Sikkim state. तो सिक्किम यानी कि सिख, सिख हो गए तो बहुत ज्यादा क्षति पहुंचेगी, तो क्षति यानी कि option B, so option B is the correct answer, right. So देखिए जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे, ओके, हमने रिवाइज कर लिया कि हम आंसर तक पहुंच पा रहे हैं कि नहीं, तो ऑब्वियसली आप लोग को बहुत अच्छा लगा होगा ये वीडियो, तो कमेंट करके बताइएगा, लाइक करके बताइएगा, आपके एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जिस एग्जाम की भी आप प्रिपरेशन कर रहे हैं। ठीक है, अभी एसएससी का एग्जाम चल रहा है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो मिलेंगे अब नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.